नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur जिले के गोंडेगांव गांव, यानी कि गोंडेगांव एक ऐसा गांव है जिसमें डब्ल्यूसीएल की गोंडेगांव माइंस है, यानी कि गोंडेगांव प्रोजेक्ट है, वेकोली की ये माइंस है। और इसी गांव की जो पुरानी बस्ती है, आज भी यहाँ पे 300 से 400 लोग रहते हैं। लेकिन 300 से 400 लोग आज भी ऐसे रहते हैं कि उनके साथ कब कोई हादसा हो जाए उन्हें खुद नहीं पता है, क्योंकि एकदम चिपक के डब्ल्यूसीएल माइंस है गोंडेगांव, और वहाँ पे तीव्र ब्लास्टिंग होती है और ब्लास्टिंग की वजह से लोगों के घरों में दरार आ चुके हैं और वो घर कब गिर जाए, अब किसके साथ क्या हादसा हो जाए, ये कहना मुश्किल है। ये लोग उन्नीस सौ चौरानवे से पुनर्वसन की मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इनकी मांग डब्ल्यूसीएल या फिर महाराष्ट्र प्रशासन सुनने को तैयार नहीं है।
ने डब्ल्यू सी एल ने शासन प्रशासन किसी की बात ना मानते हुए, जनता की बात ना मानते हुए हमारे बस्ती को पूरा ये तालाब बना दिया। आपके नज़र में आज हम दिखा रहे हैं कि ये न बस्ती और मट्टी में कुछ भी फासला है नहीं। हमारे को पुनर्वसन दे के क्या बोलते हैं, गांव के बेरोजगार लोगों को स्थायी रोजगार दिया जाए। और यदि ये देने में यदि क्या बोलते शासन डब्ल्यू सी एल असमर्थ ठहरती है तो हम जैसे दादा परदादा के ज़माने से जैसे रह रहे थे वैसे रहने दो हमारे को। और हमारे को ये जो आजू बाजू में जो हमारे को परेशानियाँ की जा रही है ये हमारे को नहीं होना।
दोस्तों, इसमें कुछ लोग ऐसे थे जो जिनके पास में खेती थी, ज़मीन था, उन्होंने ज़मीन डब्ल्यूसीएल को दे दिया, उसके वजह जगह पे कई लोगों ने पैसे ले लिए, कई लोगों ने नौकरी ले लिए। जो उस माइंस को लग के जो बस्ती वहाँ पे जो उनका घर था उसको भी डब्ल्यूसीएल को बेच दिए, उससे जो पैसे मिले उसको जा कर के जो दूसरी जगह दी गई है वहाँ पे उन्होंने घर बना लिया, क्योंकि उनके पास तो पैसा था। लेकिन रह वो लोग गए जो उस खेत में काम करते थे और खेती कर, उसमें मजदूरी करते थे और मजदूरी करके अपना पालन पोषण करते थे। खेत वालों ने खेत बेच दिया, मजदूर खाली हो गए, मजदूर के हाथ में काम नहीं है। अब वो मजदूर आज भी वही है, क्योंकि वो तो पैसे वाले नहीं है, उनके पास तो खेती नहीं है, वो क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, और उनके पास ना ही इतना पैसा है कि कहीं जाके अपना घर बना ले। और इसलिए डब्ल्यूसीएल से वो मांग कर रहे हैं कि उनको उचित उनके साथ में मुआवजा दिया जाए और उनके साथ में न्याय की जाए।
जो लोग गए हैं वो अपने मर्जी से खुद डब्ल्यू सी एल को खुद की प्रॉपर्टी रजिस्ट्री करवा के खुद के मर्जी से गए।
इस बस्ती में स्कूल हुआ करती थी और स्कूल आज गोंडे गांव के जो वेस्ट मटेरियल होता है माइंस के, उस मलबे में दब चुकी है। जब उस पर मलबा डाला जा रहा था तो लोग बताते हैं कि डब्ल्यूसीएल की तरफ से उस समय बस का इंतजाम किया गया था कि यहाँ के जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो दूसरे स्कूल में जब पढ़ने जाएंगे तो यहाँ से डब्ल्यूसीएल की तरफ से बस दिया जाएगा। सूत्र बताते हैं कि तीन चार महीने डब्ल्यूसीएल ने ये सेवा दी और उसके बाद में सेवा बंद कर दी। और आज वहाँ के बच्चे दस किलोमीटर अपने पैसे से जाते हैं, लिफ्ट मांग के जाते हैं या फिर घर वाले को छोड़ के जाते हैं, यानी कि उनका खर्चा बढ़ गया, लेकिन डब्ल्यूसीएल मौन है।
बस की सेवा उन्होंने स्कूल हटाने के लिए हाँ। लोगों के नज़र में दिखाने के लिए दो चार महीने किए, उसके बाद में बंद करने के बाद में उसके ऊपर ना ऑब्जेक्शन उठा है, ना बस्ती वाले क्या बोलते हैं सरपंच उप सरपंच जो भी है और प्रशासन किसी ने बात नहीं उठाई और डब्ल्यू सी एल उसी में दब गई।
यहाँ के लोग बताते हैं कि डब्ल्यूसीएल के अधिकारी आकर कहते हैं कि यहाँ के जो लोग हैं, बस्ती के जो लोग हैं, यहाँ के कोयला चोरी करते हैं और इसलिए यहाँ से जाना नहीं चाहते हैं। बल्कि ये सच नहीं है, सच कुछ और है।
उसके लिए क्या प्रावधान दिया है? इसके वजह से अब बताओ पेट के लिए तो लोगों को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
पूरा बस्ती यही काम करते हैं।
पूरा बस्ती नहीं है ये, दस पंद्रह जो लोग है वही है, हजारों लोग बाहर के आती है और नाम हो रहा बस्ती का, बदनाम हो रही है बस्ती। अच्छा बात ये कहना मेरा ये है कि लोग जो कोयला लेके जा रहे हैं, इनके दम क्या बोलते हैं कोयला यार्ड में से तो नहीं ला रहे, या तो डब्ल्यू सी एल में जाके नहीं ला रहे, ये वेस्टेज फेंका हुआ कोयला ला रहे, तो इसमें गलत क्या है? यदि इनको ऐसा यदि लगता है तो ये कोयला वेस्टेज में फेंकते क्यों है?
गोंडेगांव ग्राम पंचायत के जनप्रतिनिधियों ने हाल फिलहाल में ही माननीय जिला अधिकारी को अपने पुरानी बस्ती में बुलाया था, अपने गांव में बुलाया था, यहाँ पे आए थे कलेक्टर साहब। कलेक्टर साहब ने बातचीत की और ख़ास बात तो यह है कि यहाँ के जनप्रतिनिधियों ने, ग्राम पंचायत के जनप्रतिनिधि ने किसी भी पत्रकार को इसकी सूचना नहीं दी। अगर पत्रकार को सूचना मिलती तो शायद कलेक्टर से कुछ सवाल जवाब करने का एक मौका इस मामले में पत्रकार को मिलता, लेकिन ऐसा नहीं किया गया क्योंकि शायद कुछ जनप्रतिनिधि को अपना वाहवाही लेना था, लोगों के सामने फोटो सेशन करना था, एक पोस्ट डालना था कि कलेक्टर को लेकर आए, लेकिन यह सब कुछ एक छलावा था, ऐसा ही प्रतीत होता है गोंडे गांव के जो जनप्रतिनिधि है उनके द्वारा। खास बात तो यह है कि इस गांव में जितने भी अधिकारी हो या फिर डब्ल्यूसीएल के लोग हो या जितने भी नेता हो, वो आते हैं तो इस, इस गांव वालों की भाषा नहीं बोलते हैं। गांव वालों का आरोप है कि ये लोग डब्ल्यूसीएल की भाषा बोलते हैं कि डब्ल्यूसीएल ऐसी, डब्ल्यूसीएल वैसी, उल्टा गांव वालों को डरा के चले जाते हैं यहाँ के नेता। सब कोई आके डब्ल्यूसीएल की भाषा बोलते हैं और डब्ल्यूसीएल की भाषा क्यों बोलते हैं ये आप अच्छी तरह समझ सकते होंगे, ये मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं।
हर कोई इंसान यहाँ डब्ल्यू सी एल की भाषा के अलावा कोई कुछ भी करके नहीं जाता, झूठा आश्वासन देके और लोगों को दबाव बना के चले जाता है।
गोंडेगांव ग्राम पंचायत के जनप्रतिनिधियों ने यहाँ के जो जीएम है डब्ल्यूसीएल के nagpur एरिया के, उनको धन्यवाद भी किया कि पुनर्वसन पे एक बड़ा फैसला हुआ है, ऐसा ऐसा एक पोस्ट भी है सोशल मीडिया पे। लेकिन खास बात तो यह है कि जिनका पुनर्वसन करना है उनको यही नहीं पता कि किस बात का धन्यवाद देके जा रहे हैं, यानी कि लोगों को विश्वास में रखे बिना फोटो सेशन का एक ट्रेंड निकल गया है और फोटो सेशन करना है, शायद ऐसा ही प्रतीत हो रहा है। फिर अगर फोटो सेशन नहीं करना है तो यहाँ जिन लोगों का पुनर्वसन करना चाहते हैं फिर उनको इस बात की जानकारी क्यों नहीं है कि क्या, अ, फैसला आया जिसका आप वहाँ पे जाके पुष्प और फूल का वो माला पहना रहे हैं और गुच्छे दे रहे हैं।
तो हमारे न-, क्या बोलते हैं नजरिया में या तो जनता के नजरिया में क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा, दो शब्द लिख के तो दो।
मतलब आपको कुछ पता नहीं है कि क्यों धन्यवाद दे रहे हैं?
कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। या तो हमसे हमारे अलावा बस्ती में आप जानकारी ले लो, किसी को यदि इसकी जानकारी होती।
किसी को पता है कि क्यों धन्यवाद दे रहे थे ऐसा पीछे जो किसने? नहीं, नहीं, किसी को कोई जानकारी नहीं।
नहीं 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 कुछ नहीं नहीं कोई जानकारी नहीं है।
तो धन्यवाद तो दे रहे कैबिन वैबिन फ़ोटो वोटो निकाल रहे थे इसलिए पूछे कि कोई नहीं।
नहीं नहीं, ये बात की हम तो जानते भी नहीं है ये प्रोग्राम कब हुआ, किसने किया, किसके मार्फत हुआ, किसके साथ हुआ, ये कोई जानकारी, किस तारीख को हुआ, किस समय में हुआ, ये कुछ भी नहीं जानकारी।
इस मामले को हम हमेशा आप तक लेकर आते रहेंगे। इनकी कई समस्याएं हैं। एक समस्या एक ही वीडियो में शायद एक ही एपिसोड में मैं नहीं बता पाऊंगा, इसलिए आने वाले एपिसोड में अन्य समस्याओं पे भी मैं चर्चा करूंगा, किस तरीके से डब्ल्यूसीएल की वजह से ये लोग कैसे जी रहे हैं और इनके पास इनके साथ कब हादसा हो जाए, कब इनकी मौत आ जाए, इनको खुद नहीं पता। आप देखते हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।